कि अधार प्रेंस इसे बनाने के लिए मैंने 12 नमबर के सलाई लिए हैं तब से पहले हम फंदे गाल लेते हैं कि इस तरह से गांटला लेंगे कि इसमें मैंने 12 बादर बनाया हैं कि अ यह दोसरे करने लेंगे इसमें बादर बनाना है उससे उसे यह लपटेंगे और दूसरा वाला खाया इसेnovaए में अंगोठे में आपना पर देखे यह एक बना है इस तरह से लेपेटेंगे देखिए ये दो तीन चार पांच छे साथ आथ ये देखिए इस तरह से हमें यहां पे 32 बनाने हैं ये देखिए फ्रेंस मैंने इसमें 32 बने डाल लिये हैं अब देखिए ये पहला फंदा हमें सीधा बुनना है अब धागा आगे करके ये एक फंदा हमें सिलिप करना है इस तरह से बेगए बुने में उतारना है धागा पीछे करके एक फंदा सीधा दागा आगे ये फंदा बेगए बुनने विए ऐसे सिलिप करेंगे इसी तरह से हमें 6 लाइनों में ये वाला फंदा सिलिप करना है और जो हम सीधा फंदा बुन रहे हैं उस फंदे को हमें 6 लाइनों में बुरना है सीधी लाइन में हम इसे सीधा बुरेंगे और उल्टी लाइन में हम इसे उल्टा बुरेंगे देखिए दागा पिछे करके सीधा इसी तरह से दूसरी लाइन में हम इसे उल्टा बुरेंगे ही और यह वाला फंदा हां छे लाइनों में स्लिप करेंगे के जindeer स्थी में कि ही इस थरह से मैं इसकी ये पहली लाइन बना लेती हunto हूं यह देखे ड्रैस मेरी यह पूरी हो गई है यहां पे देख्ये लाष्ट में यह सिदह यह झम चाइक तुश्य को यह सीधी कि लाश्ट का पॉपना की यहां पर चलब आ रहा है अब इसे हम पलट लेंगे इसके दूसरी लाइन बढ़ाएंगे दूसरी लाइन में हमें ये वाला फंदा जो हमने सिलिप किया था उसे हम सिलिप करेंगे और ये वाला फंदा हम उल्टा बुनेंगे दागा पीछे ये सिलिप किया हुआ फंदा सिलिप दागा आगे और ये उल्टा फंदा उल्टा, दागा पीछे, सिलिप, दागा आगे, उल्टा, इसी तरह से हम यह पूरी लाइन बनाएंगे, यह देखे फ्रेंस, मेरी यह दूसरी लाइन पूरी हो गई है, अब इसे हम पलट लेंगे, अब हम इसकी तीसरी लाइन बनाएंगे, तीसरी लाइन हमें पहली लाइन क तरह बनाना है एक फंदा सीधा दागा आगे एक फंदा स्लिप दागा पीछे एक फंदा सीधा एक फंदा स्लिप इसी तरह से हम यह पूरी लाइन बनाएंगे देखे फ्रेंस मेरी लाइन पूरी हो गई है अब इसे हम पलट लेंगे अब हम इसकी चौथी लाइन बनाएंगे ये फंदा हम स्लिप करेंगे और ये फंदा हम उल्टा पुरेंगे दागा पीछे एक फंदा स्लिप दागा आगे एक फंदा उल्टा दागा पीछे स्लिप दागा आगे उल्टा इस तरह से हम ये पूरी लाइन बनाएंगे ये देखे फ्रेंस मेरी ये लाइन पूरी हो गई ह आब इसे हम पलट लेंगे, आब हम इसकी पाचवी लाइन बनाएंगे, पाचवी लाइन हमें पहली लाइन की तरह यह बनाना है, एक बंदा हमें, सीधा बुनना है, दागा आगे करके, एक बंदा स्लिप, दागा पीछे, एक बंदा सीधा, दागा आगे, एक बंदा स्लिप, एक बंदा सीधा एक बंदा सिलिप इसी तरह से हम यह पूरी लैन बनाएंगे यह देखे फ्रेंस मेरी लैन पूरी हो गई है अब इससे हम पलट लेंगे इसकी रॉंग साइट में देखे यह उल्टी साइट में इसके हम छती लैन बनाएंगे सिलीप उल्टा दागा पेछे एक फंदा सिलिप दागा आगे इकफंदा उल्टा दागा पेछे एक बंदा स्लिप धागा आगे एक बंदा उल्टा इसी तरह से हम यह पूरी लाइन बनाएंगे यह देखे फ्रेंस मेरी लाइन पूरी हो गई है अब हम इसे पलट लेंगे इसकी रायर साइड में अब देखे यहाँ पे छे लाइन ने हमने बना ली है डबल बॉटर के लिए इस दागे को हम इसे निकाल देंगे खिंचके अब हमें एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बुनना है देखे यह सीधे फंदे पे हम सीधा बुनेंगे और जो फंदा हम सिलिप कर रहे थे उस पे हम उल्टा बुनेंगे एक पंदा सीधा दागा आगे यह पंदा हम जो सिलिप कर रहे थे इससे हम उल्टा बुलेंगे दागा पीछे एक पंदा सीधा दागा आगे यह सिलिप होला पंदा उल्टा एक पंदा सीधा एक पंदा उल्टा देखे इसी तरह से एक पंदा सीधा और एक पंदा उल्टा बुनते हुए हम यह पूरी लैन बनाएंगे यो मेरी लैन पूरी हो गई है अब हम इसे पलट लेंगे इसकी रॉंग साइट में देखे उल्टे साइट में तरिके पहला अब यह सबस्क्राइब ना यहां अब तकह कुछ पनाने के लिए यहां पीछे का फंदा बुरेंगे बॉर्डर बनाने के लिए हम पीछे का फंदा बुनेंगे उल्टा दागा पीछे देखे इस तरह से पीछे का फंदा सीधा दागा आगे उल्टा सीधा इसी तरह से एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बुनते वे जाएंगे सीधे फंदे पे सीध़ा और उल्टे फंदे पे उल्टा हम यह पूरी लान इसे तरह से पूरी करेंगे यह देखे friends, मेरी यह पूरी हो गई है अब हम इसे पलट लेंगे इसकी right side में देखे, इसी तरह से एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बुनते हुए हमें बॉर्डर बनाना है तो मैं इसी तरह से बुनते हुए इसकी लंबाई पूरी कर लेती हूँ जहां पर मुझे दूसरे कलर का धागा अटेच करना है यह देखे फ्रेंस यहां पर एक, दो, तीन चार, पांट, छे यहां पर देखे छे लाइने इस तरह से होने के बाद हम यहां पर दूसरे कलर का धागा अटेच करेंगे देखे एक, दो, तीन, चार, पांट, छे अब हमें यहां पर दूसरे कलर का धागा लगाना है इस तरह से सीधा दागा आगे इफंदा, उल्टा दागा पिछे सीधा, दागा आगे उल्टा इस दागे को हमें कट नहीं करना है इसको हम इसी में ऐसे रहने देंगे और इस दागे से हम यह पूरी लाइन बनाएंगे इस तरह से यह देखे फ्रेंस, मेरी यह लाइन पूरी हो गई है यह इसकी राइट साइड है दागे को हमें राइट साइड से अटेश करना है अब हम इसे पलट लेंगे इसकी राउंग साइट में देखे यह इसकी उल्टी साइट पहला फंदा उतारेंगे धागा आगे उल्टा सेधा इसी करार के धागे से हमें यह पूरी लाइन करनी है देखे फ्रेंस मेरी यह लाइन पूरी हो गई है अब हम इसे पलट लेंगे इसकी राइर साइड में यहाँ पर देखे हमें यहाँ पर दो लाइने बनानी थी क्रीम कलर के धागे से हमने यहाँ पर दो लाइने बना ली है अब हमें पिंक कलर के धागे से यहां पर दो लाइने बनानी है देखे यहां पर इस तरह से धागे को यहां पर ऐसी कर लेंगे सीधा दागा आगे उल्टा सीधा देखे इस तरह से यह पूरी लाइन बनाएंगे देखे फ्रेंस मेरी लाइन पूरी हो गई है अब इसे हम पलट लेंगे इसकी रॉंग साइट में जिस तरह से हमने यहां पर यहां पर बनाना है एक लाइन हमने बना ली है अब हम दूसरी लाइन बनाएंगे पहला फंदा उतारेंगे दागा आगे एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा इसी तरह से हम यह पूरी लाइन बनाएंगे यह देखे फ्रेंस मेरी यह लाइन पूरी हो गई है अब हम इसे पलट लेते हैं इसकी राइड साइड में देखे यहाँ पर जिस तरह से हमने यह दो लाइने बनाई हैं इसी तरह से हमें दो लाइने यहाँ पर किरीम कलर की हमें बनानी है देखे यहाँ पर दो लाइने हमने यह बनाई है और दो लाइने हमने यह बनाई है इसी तरह से दागे को हम यहां पर ऐसे अटेच्च करेंगे सीधा उल्टा सीधा देखे इस तरह से यह पूरी लाइन बनाएंगे उसके बाद हम पलट के देखे उल्टी साट से हम पूरी लाइन बनाएंगे तुम इसकी दोनु लाइने बना लेती हूं सीधी तरफ से और उल्टी तरफ से पूरी रेसे नीहां है इसकी इसे रायड साइड में में यह वाला धावा करआदा है अब हम पिंक वाले धागे से इसके आगे का बॉर्डर बनाएंगे मुझे जितना लंबा चाहिए उधना लंबा मैं बना लेती हूं यह देखे फ्रेंस यहां पर मैंने पिंक वाला बॉर्डर बना लिया है यहां पर देखिए एक दो तीन चार पांच यहां पर इस तरह से जब हमारी पांच लाइने हो जाएंगी तब हमें यहां पर पंदे बढ़ाने हैं देखिए इसे इंची टेप से नाप लेंगे देखिए लबक पॉने तीन इंच का मैंने यहां पर इसका बॉर्डर बनाया है अब हमें यहां पर 11 नमबर की सलाई लगानी है 11 नमबर की सलाई से हम इसके फंदे बढ़ाएंगे अब हमें उल्टा फंदा नहीं बुनना है सारे फंदे हमें सीधे बुनने हैं कि यहां पर एक फंदे में से इस तरह से यहां पर दो फंदा बना लेंगे यहां पर हमारे यह फंदा बढ़ गया है कि उल्टा वाला फंदा भी अब हमें सीधा बुनना है इस तरह से हम आगे वाला फंदा बनेंगे अ हमें यहां पर आठ फंदे बढ़ाने हैं कर यहां से यहां तक commence इस तरह से फंदे बढ़ाएंगे यहां पर एक फंदा इस तरह से बढ़ा लेंगे इसे सीधा हमारे यहां पर देखें दो फंदा पड़ गया एक यहां पर और एक यहां पर आप चाहें तो यहां इसी फंदे में से दो फंदा भी बना सकते हैं देखें इस तरह इस तरह से यहां पर फंदे बढ़ा सकते हैं यहां पर हमारे तीन फंदे बढ़ गए हैं इसी तरह से हमें यहां से यहां तक पूरे आठ फंदे बढ़ा लिए हैं यहां पर हमारे चालिस फंदे हो गए हैं यह इसकी left side है अब हम इसे पलट लेंगे इसकी wrong side में देखें इसकी उल्टी तरफ आप हमें 11 नबर के सलाह से भुनना है देखें हमने यहां पर आट फंदे बढ़ाए है अब हमें फंदे नहीं बढ़ाने हैं छिर्फ हमें 8 फंदे की जरूरोत पहले फंदा से उतार लेंगे हम यहां पर देखिए 20 फंदा हमें बुलना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, प्यारा, बारा, तेरा, चाउदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठरा, अनिस, डिस, देखिए यहां पर, यहां पर 20 फंदे और इस सलाई पर 20 फंदे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, यारा, बारा, तेरा, चाउदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठरा, अनिस, बिस अब हम इसे, इस तरह से, इसे मोड लेंगे, देखिए, यह उसकी, उल्टी साइट है, और यह सीधी साइट है, यह राइट साइट, हमें राइट साइट, इस तरह से, इसे अंदर कर लेना है, देखिए, इस तरह से, और यह पूरी लाइन हमें, उल्टी बुलनी है, देखिए, इस तरह से, हम तीसरी साइट ले लेंगे, देखिए, यहाँ पर, देखिए, यह उल्टा फंदा, इसे हम, इस तरह से, इसे बुलेंगे, हमें यह दोनों सलाइपे के फंदे, इस सलाइपे करने हैं, देखिए, इसे, इल्टा बुलेंगे, और देखिए, इस सलाइपे का फंदा, यहाँ पर सीधा दिख रहा है, इसे हमें बेगार बुने हुए ऐसे उतार लेना है, धागय को हम इसी साइट में ऐसे रहने देंगों और इसमा उल्टा वाला फंदा उल्टा बूनेंगे है कि अब यह सीधा वाला फंदा देखेगे इस सील अप्रें इसान पे गैर बुने हुछ उतारेंगे यह फंदा उलटा इसालार प्राइब का फंदा वे गयर बुने हुए उतार 123 का फंदा उलटा बेगयर बुने हुए उल्टा बेगयर बुने हुए उतारेंगे driving इसी तरह से हमें पूरी लाइन करनी है देखिए धागे को हम इसी साइट में ऐसे रहने देंगे और इसी साइट में रखके इसे हम उल्टा बुरेंगे और इसे हम बेगर बुरेंगे उतारेंगे करेंगे देखिए इस तरह से इस दोनुट सलाइपे के फंदे इस शलाइपे पर देखिए पर देखिए यह लाश्ट का फंदा हमने यहां पर इस दोनुट लेंगे अब इसे हम पलट लेंगे इस साइट में अब यहां पर देखिए यह फंदा जो उल्टा दिख रहा है इसे हमें बुरना है इस साइट से हमने जो फंदा सिलिप किया है इस साइट से उस फंदे को हम बुरेंगे देखिए यह फंदा हमने सिलिप किया है यह वाला और यह वाला बुरना है और यह वाला सिलिप है इस फंदे को हमें बुरना है इसे ऐसे पलट लेंगे कि इस तरह से मिसे बुनेंगे अल्टा अब यह वाला पंदा इसे सीधा फंदा इसे हमें दे गए बुने वे इसे सिलिप कर लेना है और जो यह उल्टा पंदा दिख रहा है इसे हम उल्टा बुनेंगे और यह सीधा वाला फंदा बेगार बुने हुए ऐसे उतार लेंगे यह उल्टा फंदा उल्टा और इसे देखिए यह सीधा फंदा बेगार बुने हुए ऐसे उतार लेंगे उल्टा इसे बेगार बुने हुए उतारेंगे दिखिए इस लाइन में हम यह उल्टा वाला फंदा बुन रहे हैं और यह सीधा वाला फंदा सिलिप कर रहे हैं जब हम इसे पल्टेंगे तो हमें यह वाला फंदा बुनना है और जो हमने यह फंदा बुना है उसे हमें सिलिप करना है ये उल्टा ये फ़न्दा स्लिप उल्टा वाला फ़न्दा उल्टा ये सीधा वाला फ़न्दा स्लिप उल्टा विल्टा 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 उल्टा, slip, उल्टा, slip, उल्टा, slip, उल्टा, slip, उल्टा, slip, उल्टा, और ये लास्ट का पन्दा, slip, अब इसे हाम पलट लेंगे देखी, ये पन्दा जो हमने slip किया है, इसे हाम पुनेंगे, उल्टा, देखी, ये सीधा वाला पन्दा, इसे हाम slip करेंगे, देखी, ये उल्टा वाला पन्दा, बुनेंगे, और ये सीधा वाला पन्दा, slip करेंगे, ये उल्टा वाला पन्दा, कि उल्टा बुनेंगे और यह सीधा वाला फंदा सिलिव करेंगे कि यहां पर इस तरह से ऐसे बनेगा इसे ध्यान से बनाईएगा अगर गलती से भी हमने यह सीधा वाला फंदा बुन दिया देखिए यहां पर जैसे हमें यह उल्टा वाला फंदा बुनना है तो हमने अगर गलती से इसीधा वाला फंदा बुन दिया तो इसलिए यहां पर ध्यान से बनाईएगा हमें यह सीधा वाला पंदा सिलिप करना है और यह उल्टा वाला फंदा उल्टा बुनना है यह सीधा सिलिप और यह उल्टा बुनेंगे सिलिप किया है उस पंदे को हम पुलेंगे यहां पे उसी तरह से इसे प्लट लेंगे जो फंदा हमने सिलिप किया है उस पंदे को हम पुलेंगे यहां पे उसी तरह से इसे हमने यह वाला फंदा सिलिप किया था तो इस पंदे को यहां पे देखिए यह उल्टा आ रहा है यह उल्टा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे देखे ये सीधा फंदा, सिलिप करेंगे, और ये उल्टा वाला फंदा, उल्टा, ये सीधा वाला फंदा, सिलिप, देखे, इस तरह से बुनते हुए हम इसकी लंबाई बनाएंगे, जहां पे हमें ये अंगुठा बनाना है, उतनी लंबाई मैं इसकी बना लेती हूँ, ये यहां पर बौर्डर से लेके लेगे लावब पवने 2 इंच की लंपाई में यहां बनाई है अब हमें यहां पर अंगुठा बनाना है देखिए यहां पर यह इस तरह से बनेगा यहां पर अगर आप भूल जाएंगे यहां पर फंदे तो यहां पर यह जूड़ जाएगा इस तरह से खुला हुआ नहीं रहेगा यहां पर यहां पर हमें अंगूठे के लिए अलग करने हैं देखिए यह वाला फंदा देखिए यह पर फंदा हमने सलिप किया है और यह पर फंदा हमने भूना है इस साइट से हम यह वाला फंदा बुनेंगे और यह वाला फंदा हम सिलिप करेंगे जो फंदा हमने इस टार्ट से सिलिप दिया था इसे हम बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आत, नौ इस तरह से यहां पर इस फंदे को हम अलग करेंगे और इसी फंदे को हम बुनते हुए अंग उठे के लंबाई पूरी करेंगे देखें यह फंदा हमने बुना है यह वाला इस फंदे को हम सिलिप करेंगे और यह उल्टा वाला फंदा हम बुनेंगे अब देखिए धागे को हम इस तरह से इसे आगे करेंगे यह फंदा स्लिप और यह फंदा उल्टा यह फंदा स्लिप उल्टा स्लिप उल्टा स्लिप उल्टा स्लिप उल्टा स्लिप अब इस slip वाले फंदे को हम इस side से बुलेंगे उल्टा, slip उल्टा, slip उल्टा, slip उल्टा, slip उल्टा देखें इतने फंदे हमें बुनते हुए अंगोठे के लंबाई से लंबाई मुझे बनाना है यह देखें मैंने अंगोठे के लंबाई पूरी करनी है अगर इसे ईंची टेफू से ना पेंगे देखें दो इंच से कम है से लंबाई इसके लिए बना रहे है о इस तरह से आप नाब भी सकते हैं, इस तरह से, यह कितना लंबा रखना है, अउटे के साइज, इस तरह, यहां से, देखे, इतनी लंबाई मैंने रखी है, यह उन है, तो यह थोड़ा सा इस तरह से बढ़ता भी है, देखे, यहां पर इसकी लंबाई पूरी करने के बाद, हमें यहां पर धागा कड़ कर देना है, देखे, सुई में धागा डालने के बाद, अब हमें यह सारे पंदे सलाई पे से निकाल लेने हैं, इस तरह से इसे खूल देंगे, देखे, इस तरह से हम सारे पंदों को सुई में डाल देंगे, ऐसे, कीज के इसे टार कर देंगे, देखिए ऐसे अब यहां पर गाट लगा देंगे दागा कट करेंगे देखिए इस तरह से यहां पर यहां गुठा बन गया है अब हमें देखिए यहां पर यह वाला हिस्टा बनना है यहां पर यहां पर हम दागे को अलग से जोइन करेंगे देखिए यहां पर हमें दागा जोइन करना है देखिए हमें यहां पर इतना बड़ा दागा छोड़ के इस तरह से यहां पर गाट लगा देना है यहां पर हमें यह दागा छोड़ देना है इस दागे से यहां पर शिलाए करने के काम आएगा यह दागा यहां पर ऐसे कर लेंगे और इसे हम बुलेंगे देखें यहाँ पर यह पहला फंदा सीधा है यह वाला तो इसे हम सिलिप करेंगे लागा इसाट करेंगे देखें यह पहला फंदा सीधा है तो इसे सिलिप करेंगे और यह वाला फंदा उल्टा है तो इसे हम उल्टा बोलेंगे यह सीधा, उल्टा, स्लिप, उल्टा, स्लिप, उल्टा, स्लिप, उल्टा, इसी तरह से हमें यह पूरी लाइन बनानी है इसे हम पलट लेंगे, और उसी तरह से हम बनाएंगे जिस तरह से हमने यहाँ पर बनाया है जब हमें यहाँ पर यहाँ बनानी रहेंगी, यहाँ पर हम इसे बंद करके आउलिया बनाएंगे देखे इस तरह, तो मैं इसकी लंबाई पूरी कर लेती हूँ, जहाँ पर मुझे यहाँ बनानी है वहाँ तक भी देखे फ्रेंस, मैंने यहाँ पर इसकी लंबाई पूरी बना ली है यहाँ पर देखे इसे हम इसी टेप से अगर नापेंगे तो यहाँ पर देखे लगबा को एक इंच लंबाई मैंने यहाँ बनाई है और यहाँ बौर्डर से लेके बौने तेन इंच की लंबाई यहाँ पर इने बनाई है जिसके लिए भी आप बना रहे हैं उनके हाथ पर रखके भी आप इसे नाप सकते हैं या फिर उनको उनके हाथ को इसे टेप से इसे ना पलिए क्विए तो फिर भी आप इसकी साइज बना सकते हैं अब देखेंगे आप हमें यहाँ पर यह वाली ऑउगली बनानी है इसके लिए हमें 8 पंदा चाहिए इसे हमने यहाँ पे 9 पंदा रखा था तो इस अंगली के लिए हमें यहाँ पे 8 पंदा चाहिए देखिए यह सीधा पंदा है तो इस पंदे को हम सिलिप करेंगे और यह उल्टा पंदा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे यहां पर दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, देखे, यहां पर आठ फंदा हो गया है, अब इसे हम पलट लेंगे, और इसी आठ फंदे को हम बुनेंगे, देखे, यह पहला फंदा सीधा है, तो इसे हम सिलिप करेंगे, और यह उल्टा फंदा, इसे हम उल्टा बुनेंगे, सिलिप, उल्टा, सिलिप, उल्टा, सिलिप, उल्टा, देखे, इसकी तरह से यह आठ फंदें बुनते हुए, हम इसकी लंबाई पूरी करेंगे, जिस तरह से हमने इसकी लंबाई बनाई थी, कि अग्सिप पूल्टा स्लिप के अग्सिप इल्टा स्लिप है इस तरह से तो मैं इस फिंगर की भी लंबाई पूरी बना लेती हूं जितने लंबाई मुझे चाहिए यह देखें अ यह उली बनाने के बार, जिस तरह से हमने यहां पर फंदे बंद किये थे, उससी तरह से, हम यहां पर भी फंदे बंद कर देंगे, जिस तरह से इसे इसे खोलेंगे, झाल झाल अब इसी तरह से हमें बाकी की अंगलिया भी बना रही है यहाँ पर हम धागा जोईन करेंगे यहाँ पर इतना बड़ा धागा छोड़के हम यहाँ पर इसे ऐसे गाट लगा देंगे आठ फंदे हमें यहाँ पर बुनने हैं इस तरह से हमें यहाँ पर बुनने हैं देखें यह पहला फंदा सीधा एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ देखें आठ फंदा हमें एक फिंगर के लिए चाहिए और यहाँ पर देखें एक दो तीन चार पांच छे साथ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ यहाँ पर देखें आठ फंदा यहाँ पर हमें एक फिंगर के लिए और यहाँ पर यहाँ पर यह लास्ट वाली फिंगर के लिए हमें यहाँ पर साथ फंदे रखने हैं कि यहां पर चोटी वाली फिंगर के लिए इसी तरह से हम यह तीन उलियां बनाएंगे तो मैं बना लेती हूं इसे भी यह देखे फ्रेंस मैंने यह उली भी बना ली है देखे यह बीच वाली उली इस उली से दो तिन सलाईयां हम बड़ी रखेंगे इस तरह से थोड़ी सी हमें यह वाली उली बड़ी तक नहीं है अब इसे भी धागा कट करके यहां पर इसी तरह से हम फंदे बंद कर देंगे जिस तरह से हमने यहां पर किये हैं यह देखे फ्राइगें फ्रियुख से बनाने के बाएत अभक हम यहां पर जुह पर इसकी यह तीसीरी उली बनाएंगे यहां पर धागा जोन करेंगे ओ यहां पे इतना बड़ा धागा छोड़ेंगे इसे हम गाट लगा लेंगे देखे पहला फंदा सीधा है इसे हम सिलिप करेंगे यह दूसरा फंदा उल्टा देखे एक, दो, तेन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ देखे यहां पे यहां पे हमने आठ पंदे रखे हैं और यहां पे यह लास्ट वाले उगली के लिए साथ पंदे रखे हैं इसे हम पूरी उली बना लेंगे जिस तरह से यह दोनों बनाई हैं यह दोनों बनाई हैं यह दोनों बनाई हैं यह बना लूँगी पहले मैं यहां पर देखिए यहां पर इस तरह से होल बनता है देखे होलियों के बीच में देखे इस तरह से तो यहां पर यह जो धागा हमने यहां पर छोड़ा है इसी धागे से हमें यहां पर सिलाई करने हैं देखें सुरी में दागा डालेंगे और यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर हम सिलाई करेंगे यहां से इस तरह से इसे लेकर सिलेंगे यहां पर हमें धीला धीला ही सिलना है ज्यादा टाइट हम इसे नहीं करेंगे इस तरह से यहां पर गाट लगा देंगे यहां पर गाट लगा देंगे हम धागा कट कर देंगे इसी तरह से हमें सारी उलियों के बीच में यहां पर सिलाई कर देना है देखिए यहां पर यहां पर यहां पर तो मैं यहां पर सारी सिलाईया कर लेती हूँ जिस तरह से मैंने यहां पर सिला है तो इस तरह से मैं यहां पर सब सिल लेती हूँ और यहां पर देखिए यहां पर भी हमें सिलाई करनी है कि इस तरह से ऐसे पकड़के यहां पर इस तरह से सिलते हुए जाएंगे देखिए इस तरह से हम धागा लेंगे यहां पर इसे किनारे पर इसे इसे गाठ लगा देंगे देखिए इस तरह से सिलेंगे और यह धागे को हम ऐसे इसके अंदर ऐसे दबाते हुए जाएंगे आप देखिए इस दागे को हम कट कर देंगे यहां पर देखिए इस दागे को भी हम ऐसे इसके बीच में दबाते हुए जाएंगे यह देखिए फ्रेंस सब तरह के सिलाई करने के बाद देखिए यहां भी इसे हम पलट देंगे इस तरह से इसे अलट देंगे मैंने इसे छे से साथ साल के बच्चे के लिए बनाया है आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा इसे कर सकते हैं पहनने के बाद यह फीट हो जाती है इस तरह से छोटा बड़ा यहां पर दिख रहा है तो लेकिन पहनने के बाद सही हो जाता है देखिए इस तरह से हम दूसरे हाथ का रस्ताना भी बना लेंगे जिस तरह से हमने यह वाला बनाया है उसी तरह से देखिए यहां पर यह अं करोत separates a no City ऊब रखने हैं ये देख़्ेश मेने दोनों हाद के दस्ताने बना लिये हैं दुरीश फिबस तरफ को कियाते हिसी लाइ के साइट में और इसलाइ रहेंगे िंगे मेर। पर चसद्ब बीडियों के रहें लाइक कि较एसी तरह से देखे का कीजिए और मेरे चनल का सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू बाई